सबाई जनला हर्दिक स्वागाच्छा तपाई हर्दे होनां छा बी एस अकेडियमे नेपाल यूट्यूब चैनल मा अबको केही दिन च्लास 10 को ट्रिगोनोमेट्री चैप्टर कम्पलीट गरने छो क्लास 10 को ट्रिगोनोमेट्री मा पर्णु पर्णी टपिक हर्वेस्ता चान 6 marks का short question सोच छा तेस्ते long question 3 वटा सोच छा यवटा question को weight चाइं 4 marks होंच 4 3 जा 12 marks यशारी जमाजमे 20 marks का question चाइं class 10 को S e मा trigonometry बाट सोच छा रशन संगा ये class 10 को trigonometry मा student हर लाई चाइं formula समझे ना एकदमाई गारवाई रक होंच मा समझे ने की टेकनिक हरू सेखावने चो मा आजा शुरू गर्चू multiple and sub-multiple angles ला फस्ट टपिक्स हा multiple and sub-multiple angles येदि आमी संगा number 5 चावाने इसका multiple हरू के होंचन 2 times 5, 3 times 5, 4 times 5 and so on येशते येदि angle A चावाने 2 times A, 3 times A, 4 times A, 5 times A and so on all these are multiple angles of angle A येशते येदि angle A चावाने A upon 2, A upon 3, A upon 4 and so on all these are sub-multiple angles of angle A येदि आज़को वीडियो मा ट्रिगोनोमेतिक रेशियो जफ मल्टिपल यांगल्स अत्वार्ड ट्रिगोनोमेतिक आइडेंटिटिपिस अफ मल्टिपल यांगल्स भने राद शेक्ने सों 2B, 3B, 4B, 5B, all these are multiple angles of angle B In this way, B upon 2, B upon 3, B upon 4 All these are sub-multiple angles of angle B है मिले class 9 को trigonometry मा चाहि trigonometric ratios of standard angles को concept सिखी सके काचाम जस्तो trigonometric ratios of standard angles 0, 30, 45, 60, 90 degree अरप ब्यालू सिखी सके काचाम तेस तही complementary angles को concept सिखी सके काचाम यदे 2-8 angle को some 90 degree होंचा बने तेस तो लाइ complementary angles बन्चा रतिनियर को relation को कुरा एकदम रामरो संगा सिखी सके काचाम तेस तही trigonometric ratios of any angles तेस माँचे कास्ट रूल चाहिए एकदम important rule तेव कास्ट रूल अत्वा quadrant rule को concept रामरो संगा सिखी सके काचाम तेस तही compound angles को concept शिखे का थी उरा तेस बाटा हमली इनी हरेक टपिक बाटा फर्मोला जानी सके पची हमी बल्ला multiple and submultiple angles topic स्टार्ट गर देचू एदी इट टपिक हरुको फर्मोला रा concept चाहिए किले रबको चाहिए न बाने तो पावले चाहिए रिवियो गर्ना सकना होंचा माँ चाहिए विडियो लिंक डिस्क्रीप्शन मा राग देने छू अब माँ स्टार्ट गर्चू multiple and submultiple angles बाट trigonometric identity जारू समझेने टेक्निक ला माँ ले चाहिए multiple and submultiple angles topic माँ चाहिए इंपोर्टेंट फर्मुलाहर को list बनाए देक्वाच अब चाहिए यो कसरी प्रैक्टेस गार्दा समझेना सक्किन छाता त्यो माँ हेल्प गर्च माँ ले फर्स्ट फर्मुला लेखे को छो sin 2a काज 2 2sin a काज यो समझेना कर्च sin 2a काज 2 2sin a काज त्यो माँ पने समझेनोष तरहा हमें इनी फर्मुलाहर लाए ड्राइब गरना पने सक्चाम जस्तो sin 2a लाए sin a plus a ता लेखना सक्किन छानी याने रा कंपाउन ये अंगल को फर्मुला लावनाश तर यो फर्मुलाह यानश त्यस्ते कोस 2a लाए पने कोस a plus a बनाए रा कंपाउन ये अंगल को फर्मुला लावनाश कोस a plus b वाला फर्मुला कोस a कोस b minus sin a sin a ये सरी यो आउंश तरहा इनी दुटा फर्मुलाह समझेनोश अब त्यस्पचे यो फर्मुला को येलप बाट एकदम धहरे ही फर्मुलाहरो हमी बनाऊना सकें जा जस्तो कसच च्वार ये लाए 1 minus sin square a लेकना सकें चा minus sin square a as it is त्यस्ते 1 minus sin square a minus sin square a तो के 2 sin square a त्यस्तो भाए कस 2a equals to 1 minus 2 sin square a यो फर्मुला चाहिं कस 2a in terms of sin a हो येती कोईशन मा sin a को value दियो 3 upon 5 5 इंद the value of cos 2a बने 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 हमी यो formula लगावने बहियो तेश थाई फेर यो formula लगे मेले cos 2a equals 2 cos square a minus sin square a अब sin square a ये लाई चेंज गरावना 1 minus cos square a 1 minus cos square a बना बने minus plus minus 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 plus यो चाहिए cos square a plus cos square a आऊँछ 2 cos square a minus 1 तेश वा cos 2a को formula in terms of cos ये चाहिए के मुदराच 2 cos square a minus 1 यो चाहिए in terms of sin यो चाहिए in terms of cos येदि क्वेशन मा चाहिए cos a को value दियो 4 upon 5 find the value of cos 2a बने बने यो formula लायरा बहिए ना नि अब यो formula लाँच माने cos 2a in terms of cos a वाला formula उस्वाई हामिले अईले समा sin 2a cos 2 sin a cos a cos 2a cos 2 cos square a minus sin square a cos 2a cos 1 minus 2 sin square a cos 2a cos 2 cos square a minus 1 ये formula रो सिखियो तब हरु क्ये गर्नास बने इनी formula जहाप्पाई याद गर्मो बन्दा formula चाहिए योटा formula बाट अरको formula बनोना सिखनो इक्जाम्मा इनकेस formula बिरिशियो बने येलफ हुँँचा, support हुँचा, कम्तिमा ये उटा कुना ये relation था बाए बने आमी जस्था बने फर्मोला बनोना सकें चाहिए अब देश्ताई याने रहा यो cos 2a plus 1 यो minus 1 लाइचें left hand side मन लगें cos 2a plus 1 equals to 2 cos square a तेस्ताई cos square a equals to cos 2a plus 1 divided by 2 यो पनी देरे ये उज़वने formula आओ cos a in terms of अत्वा cos square a in terms of cos 2a तेस्ताई cos a is plus minus square root cos 2a plus 1 divided by 2 ये इनी formula चाहिए एक्टम देरे ये उजवने चाहिए cos a in terms of cos 2a अब कोईशन मा कोशरी दिन छा cos 2a को व्यालू दिन छा cos a को व्यालू फाइंड आउट गानुश बने वेने हमितेती वेला एई formula लगाऊँच अब तेस्ताई फेरे यो relation बाटा याने रा 2 sin square a लाइचें left hand side मन लगशू 1 minus cos 2a बनाऊच 2 sin square a equals to 1 minus cos 2a divided by 2 योपन एकदम देरे यूज़ वनी फर्मुला हाँ तेस्ताई sin a equals to plus minus square root लागे वनी plus minus 1 minus cos 2a divided by 2 इनी फर्मुला चें कोईशन मा देरे चाइनी फर्मुला हारो 1 sin a in terms of cos 2a फेरी पनी है cos 2a को व्यालू दिन छा तेस्पची sin a find out गर्नुस बनाच तेथी वलाचे यो फर्मुला लगाँच अब तेस्ताई योचें समझेनो 10 2a equals to 2 10a divided by 1 minus 10 square a योचें कोईशन मा 10a को व्यालू दियो 10 2a find out गर्नुस बने बने यो फर्मुला लगाँच तेस्ताई sin 2a equals to 2 10a divided by 1 plus 10 square a योचें बने रा कम्पेर गर्नुस 10 2a equals to 2 10a divided by 1 minus 10 square a sin 2a equals to 2 10a divided by 1 plus 10 square a तेस्ताई cos 2a equals to 1 minus 10 square a divided by 1 plus 10 square a इनी तीन ओटा फर्मुला लगाँचें योटे गुरूप बनाए रा सम्दिनुस कम्पेर गरे रा सम्दिनुस अब इस्टुडियान ला के होंचा बने doubt कती बेला cos 2a का ता यहां धरे फर्मुला हरु आई साके कती बेला इसता फर्मुला युज गरने कस भी थापाऊने बने राशोतनों बाया होंचा यह दे question मा 10a को ब्यालू दिये रा sin 2a फाइंड आउट गरनोस बने बने ता हम यही फर्मुला लागाने बहिं उना ता हम ले sin 2a को फर्मुला 2 sin a कस ये पनी सिख्यो नी तरह 10a को ब्यालू दिया छा बने ये फर्मुला यार के का हमी क्ये गर्छां sin 2a इकल्स टो 2 10a डिवाइड बाइ 1 प्लस 10 स्क्वाइर ये फर्मुला लागा रा sin 2a को ब्यालू जिख्यों तेस्ताई जुन गिवन सा ते यह अनसर को फर्मुला लागान पर सा question solve गर्दा तेस्ताई 10 square a इकल्स टो 1 माइनस cos 2a डिवाइड बाइ 1 प्लस cos 2a यहला यानिरस सिम्प्लिभाइ गरे गरे बने जैं यह 10 square a को ब्यालू आउशा तरह समझीन पनी सक्किन चायोता 10 square a इकल्स टो 1 माइनस cos 2a डिवाइड बाइ 1 प्लस cos 2a अब question मा यहदी cos 2a को व्यालू दिया रा find the value of 10 square a अथवा 10a बने बने जैं आम यह formula लोगा हूशा अथवा यह formula चैं प्रूफ मा देरे चायं चायं चा 10 square a इकल्स टो यहस्तो तेस्ट बाइ 10a इकल्स टो प्लस माइनस स्क्वाइर उट यहस्तो संसंगे cot a बने रेशिप्रोकल अप्टेन यह हो cot square a बने चैं यह प्लस वाला टम नियूमेरेटर मा मैनस वाला टम डियूमेरेटर मा cot a बने चैं प्लस माइनस स्क्वाइर उट फेरी प्लस वाला टम नियूमेरेटर मा मैनस वाला टर्म डिनोमिनेटर मा, इसे को रेशीप्रो करते, अब यानेर चाहिं, ट्रीपल अंगल फर्मुला हरु चाहिं, अगी सम्मा हमने डबल अंगल को कुरागरी रको थीम है, इता, sin3a इकॉल्स to 3 sina minus 4 sin qe, इसपाटा देर इपर्मुला हरु बनावना सक्केंच, तरह यो इस्टेंडर फर्मुला सम्जिनूँँआज अनी फर्मुला बनावना सक्केंच, sin 3a equals to 3 sin a minus 4 sin cube a अब याने रहा सम्झेने उस cos 3a equals to 4 cos cube a minus 3 cos a यो उस्ते उस्ते देखिंचा compare गरे रहा सम्झेना सक्केंच 3 sin a minus 4 sin cube a अब cos मा चाहिं 4 cos cube a minus 3 cos a यो सम्झेने और 10 3a equals to 3 10 a minus 10 cube a divided by 1 minus 3 10 square यो चाहिं सम्झेने तेस्ते एमलाई थाचा sin 2a equals to 2 sin a times cos a एदी एंगल a लाई चाहिं a by 2 ले रिप्लेस गरे भने या के बन्छा भने sin a equals to 2 sin a upon 2 times cos a upon 2 बन्छा यो चाहिं trigonometric ratio of angle a in terms of sub-multiple angles बन्छा ये सरी फर्मुलारू बनिड़ा कोम्छा जस्ते याने रहा cos 2a equals to cos square a minus sin square a याने रहा cos a equals to cos square a upon 2 minus sin square a upon 2 ये सरी sub-multiple angles को relation बनिड़ा बन्छा तेस्ते cos 2a equals to 1 minus 2 sin square a हो फेरी a लाई ये अपन 2 ले रिप्लेस गरे बन्छा cos a equals to 1 minus 2 sin square a upon 2 बन्छा ये बन्छा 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 ये सरी cos a in terms of sin square a अब ये समा question सरी कासरी सोच बन्छा बन्छा sin a upon 2 को ब्यालू दिन्छा find the value of cos a बन्छा तेस्ते याने रहा फर्मुला चा 10 3a equals to 3 10a minus 10 cube a divided by 1 minus 3 10 square a ये दि ये लाई फेरी a upon 3 ले रिप्लेस गरे बन्छा याने चाहिके आमसा 10a equals to 3 times 10 a upon 3 minus 10 cube a upon 3 1 minus 3 10 square a upon 3 आमसा ये पन्छा ये सब मल्टिपल अंगल्स को रिलेस्टन हो 10a in terms of 10a upon 3 ये चरी फर्मुला हरू compare गर दे वार drive गर दे समझीना try गरे बने के चाहिके सजीलों बना सक्षा हो हाई अब चाहिक मायसको एक साइज इस्टार करच question number 1 write sin 2a in terms of 10a बन्छा हैमले चाहिक sin 2a equals to 2 10a divided by 1 plus 10 square a लेकनो पर्यो sin 2a का अरू फर्मुला हरू पनिशन तरह sin 2a in terms of 10a बने पस्ता युटे फर्मुला चाहिक येस्ता equation सारू चाहिक 1 maximum स्वधी रको हुँछ तेस्ता equation number 2 express sin a upon 8 in terms of 10a upon 16 बन्छा सब बन्दा पहिला चैहिक sin र 10 बको फर्मुला चाहिक sin 2a equals to 2 10a divided by 1 plus 10 square a अब आहमिलाई sin a upon 8 लेवन पर्याख यात 2a चाहिक तरह बहाँ एको बहलो कदिले रिप्लेस गारना पर्येता यात अब आपन 8 लेवन लाईता 2 times a upon 16 बन्दा के बन्दा यो a upon 8 बन्दा तरह बहाँ al i a upon 16 ले रिप्लेस कारना पर्येता अब आपन याने रचाइं, 8 times a upon 16 बाइबची, a upon 8 बाइबची, a upon 8 बाइबची, equals to 2 times 10, यह ला हमले a upon 16 बाइबची, a upon 16, divide by 1 plus 10 square a upon 16, this is sin a upon 8 in terms of 10 a upon 16, this is our answer. तेस्ते एक्वेशन नमार 3 चा, एक्सप्रेस, cos 6a in terms of sin 3a बाइबची, पहला चाहिए, cos in terms of sin वाकव फर्मुला चाइब आपन लाए, cos 2a equals to 1 minus 2sin square a, यह फर्मुला हो, अब आपन लाए है, 6a बलोनों चा, कतिले times गरनों परने चा, अत्वा, a लाए, कतिले replace गरनों परने चा 3a, a लाए, 3a रिपलेश करे बने, यह 6a बन्चा, अब याने रा, एको ठामा 3a बन्चा, यह चे, expression of cos 6a in terms of sin 3a बन्चा, यह हम्रों एंसर हो अबने, cos 2a in terms of sin 2a चाहिए, cos 2a in terms of sin 2a, त्यों बन्या फर्मुला, cos 2a equals to 1-2 sin 2a हो, अबने, 1-2 times sin 2a को value, 3 upon 5 को whole square, 1-2 times 3 को square is 9, 5 square 25, तेस पसी 9 to 18 upon 25, याने रा, subtraction अब fraction गरे बने, 25-18 divided by 25, 7 upon 25, this is the value of cos 2a, लग्तेस्त एकोईशन नमर 5, if 10a equals to 3 upon 5, find the value of sin 2a बन्चा, 10a को value दिया चा, sin 2a को value find out गर्नों बन्चा, उस वाय हमले खोजन पर्यो, sin 2a in terms of 10a वाला फर्मुला, sin 2a in terms of 10a is, 210a divided by 1 plus 10 square a, 10a को value दिया चा, 3 upon 5, रिप्लेश गर्दे चुबां, 1 plus 3 upon 5 को whole square, याने रा, 3 to 6 upon 5, अनि denominator मा, 1 plus 3 square 9, 5 square 25, अगर दिनोमिनेटर मा, हमी एडिशन अफ रेक्शन गर्चा, याने रा क्यो हुँँचा, 25 plus 9 divided by 25 बन्चा, अनि लाफ रिशी प्रो कर लगांचा, 6 upon 5 times 25 में, नुमिनेटर मा जांचा, 25 plus 9 is 34, अगर याने रा, 5 5 जा 25 बन्चा, 3 2 जा 6, 17 जा 34, 5 3s, 15 अपन 17, इस अपन लाफ, 10 a is 3 by 5, इस अवर यंचा, Q6, इस सइन एक्टो अपन टो फिन दा विहलू अपन टो आ गर्चा, sin 3a in terms of sin a formula चाहिए। किना मने sin a को बहलो देखोचा sin 3a in terms of sin a is 3 sin a minus 4 sin q a अब sin a को बहलो रिपलेश करचाम 3 times sin a is 1 upon 2 minus 4 times 1 upon 2 को बोल q तेस पची 3 वान जा 3 upon 2 minus 1 को q बना 1 2 को q बना 8 हो 1 times 4, 4 divided by 8 । अब यान जा थाइ। 4 रिपलेश थाइ। 4 तेसरग रिपलेश थाइ। 1 upon 2 यांश थाइ। 3 upon 2 minus 1 upon 2 यांश थाइ। 1 यांश थाइ। 2 यावलेश थाइ थाइ। 3 minus 1 3 minus 1 याश थाइ। 2 divided by 2 1 This is the value of sin 3a when sin a is 1 upon 2 This is our answer Question no.7 If cos 30 degree equals to root 3 upon 2 so that cos 15 degree equals to root 3 plus 1 divided by 2 square root 2 गन चा यान यह रचाए ख्याल गरनी 15 degree चे आहमलाई 100 गरनो परनी चा 15 को double angle multiple angle चे गिवन चा this way I am like cos a in terms of cos 2a चाहिए cos a in terms of 2a चाहिए किना बनी 2a को बहलू दिया चा a को बहलू हमलाई find out गरन पात्वा 100 गरनो परनी चा cos a in terms of cos 2a फर्मुला तो यह हो cos a equals to square root 1 plus cos 2a अपन टू याने रचाहिए प्लस माइनस लगाईना किना बनी 30 degree यह क्यूट यह अंगलो अब यह को ठामा 15 degree तेशबा याने रचाहिए आहूँछ 2 times a हुँछ नि 2 times a बने यह था 30 हो 2 times 15 30 cos 30 को बहलूत गिबन चाता ते बर आमले यह पर्मुला लगाईयो अब कस 30 को बहलूत दिया चा रूट 3 आपन 2 plus 1 divided by 2 अब याने रचाहिए निमेरेटर मा एडिशन आफ फ्रेक्शन गरे बने किया हूँछ बनी 2 plus square root 3 आपन 2 आपन 2 आपन 2 लफ रेशी प्रोकर लगाया बनी 2 plus square root 3 आपन 5 बन चा अब याने रहा आघेशन नष्गस 15 इकल जट 2 square root 3 plus 1 divided by 2 square root 2 याने रहा तो ओल square root छानी अब यो ओल square root लाए गायव गर्नु पर छा कसरी गर्नु पर चा बनी किया गर्नी निमेरेटर मा 2 ले टाइमज गर्नी अब यह 4 लाए 3 प्लस 1 लेखना साकिन चे यह ब्रेक गरना साकिन चबिचको टर्म dead is अब यह स्क्वायर ओड्युट अब यह स्क्वायर रूट ू पार्पेक्ट इस्क्वायर को फाम्माल लाई जांचु a² प्लस 2 a b प्लस b² बना होँछुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुुु square को हमागई शागा। a square plus 2ab plus b square को हमागई शागा। तेसबा की उन्च आयो स्क्वार root 3 plus 1 को होल स्क्वार होंच a square plus 2ab plus b square is a plus b को होल स्क्वार आनि यो श्क्वार ले square root काया। जस्तो square root a square ज़ेला a लेहना मिल्सा। तेसबा, square root 3 plus 1 divide by 2 square root 2 this is the value of cos 15 this is our answer question number 8 if cos 45 degree equals to 1 upon square root 2 prove that 10 22 whole 1 upon 2 degree equals to square root 2 minus 1 and it says 22 whole 1 upon 2 22.5 degree yes ko double 45 degree value अब हमले खोज़ना पर्यो 10a in terms of cos 2a किना बने योचा ही 22.5 हो योचा ही 45 degree अब हमले खोज़ना पर्यो 10a in terms of cos 2a अब हमले संगा फर्मूला चा 10a in terms of cos 2a 10a equals to square root 1 minus cos 2a divided by 1 plus cos 2a अब हमले येको बहलो 22.5 अब हमले येको बहलो find out गरनो पर्नी चा अणि 2 times यो बहलो 45 degree हो 45 degree अब हो cos 45 degree को बहलो अब हमले रिफ्लेश गर्षम 1 minus 1 upon square root 2 1 plus 1 upon square root 2 numerator मा सब्रेक्शन अफ फ्रेक्शन गर्षम square root 2 minus 1 divided by square root 2 denominator मा addition अफ फ्रेक्शन गर्षम square root 2 plus 1 divided by square root 2 अब हमें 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 हमले रिफ्लेश गर्षम किना वने हमले हमले फ्रेक्शन गर्नी बहलो तह यस्तो चा whole square root चाई गर्षम rationalize गर्यों square root 2 minus 1 divided by square root 2 plus 1 rationalize यह प्लस चाबनी minus वाला टम ले rationalize गर्यो अब यह numerator माचाई square root 2 minus 1 square root 2 minus 1 चानी square root 2 minus 1 को whole square आउंछा अणी denominator माचाई a plus b a minus b को फम माचा a square minus b square square root 2 को whole square minus 1 को square अणी मले numerator ला एजटीज राखे square root 2 को whole square बने 2 अणी 1 को square बने 1 numerator ला एजटीज अब है है ने रा 2 minus 1 बने तो कती 1 तेसे बाए square root 2 minus 1 को whole square divide by 1 होंचा 1 गाइब गर देंचा किना मानी जून कोने टर्म लाए 1 ले divide गरे पने as it is रहांचा अब है square root 2 minus 1 को whole square तेसको square root सा बने तब square root रा square चे गाइब के बाएगे रहांचा square root 2 minus 1 योचे कसको ब्यालू हो 22 whole 1 upon 2 अथवा 10 22.5 डिगरी को ब्यालू हो हमलाए find out गरना पने अथवा प्रूब गरना पने यही थियो लग यो वीडियो माचा येतिने next वीडियो मा remaining questions वारू solve गरने चू okay thanks for watching